वाय गुर्दा खाल्चा, वाय गुर्दी फते, केंद्रियम मंत्री मंडल के मेरे सहयोगी गाण, राज्यों के मुकमंत्री गाण, विबिन सम्मानि समस्ताओं के चैर्मेन और प्रसेडेंट, डिप्लोमेट्स, देश बर से जुड़े, विशेश रुप से इसकारकम के साथ आये हुए बालक बालिकाएं, अन्यसभी महानुभाओ, देवी और सजनों, आज देश पहला वीर बाल दिवस मना रहा है, जिस दिन को, जिस बलिदान को, हम पीडियों से याद करते आये हैं, आज एक राष्ठ के रूप में, उसे एक जूट नमन करने के लिए, एक नई शुरुवात हुई है, सहीदी सप्ता, और ये वीर बाल दिवस, हमारी सीख परंपरा के लिए, भावों से भड़ा जुरूर है, लेकिन इससे, आकास जैसी, अनन्त प्रेरणाये भी जुड़ी है, भीर बाल दिवस, हमें याद दिलाएगा, कि शौरी की पराकास्टा के समय, कम आयू, माइने नहीं रखती, भीर बाल दिवस, हमें याद दिलाएगा, कि दस गुरू का योगदान क्या है, देश के स्वाविमान के लिए, सिख्र परंपरा का बलिदान क्या है, बीर बाल दिवस, हमें बताएगा, कि भारत क्या है, भारत की पहचान क्या है, हर साल, बीर बाल दिवस का ये पुन्य अवसर, पर हमें अपने अतीत को पहचानने और आने वाले भविश का निर्मान करने की प्रेरणा देगा, भारत की युवापीडी का सामर्थ क्या है, भारत की युवापीडी ने कैसे अतीत में देश की रक्षा की है, मानुता के कितने गोर प्रगोर अंदकारों से हमारी युवापीडी ने भारत को बाहर निकाला है, वीर वाल दिवस आने वाले दस्टकों और सद्यों के लिए ये उद्गोश करेगा, मैं आज इस अवसर पर वीर साहिब जादों के चरणों में नमन करते हुए, उन्हें कृतग्य सद्धाज लिए अर्पित करता हूँ, इसले मैं अपनी सरकार का सहुभाई की मानता हूँ, कि उसे आज 26 दिसंबर के दीन को बीर वाल दिवस के तौर पर गोशिद करने का मौका मिला। मैं पिता दसबेज गुरु गोविन सीजी और सभी गुरुवों के चरणों में भी भक्ति भाव से प्रणाम करता हूँ, मैं मात्रु शक्ती की प्रतीक माता गुजरी के चरणों में भी अपना सीज जुखाता हूँ, साथियों, विश्व का हजारों वर्षों का इतिहास कुरुता के एक से एक खौपनाक अध्यायों से भरा है। इतिहास से लेकर किवन्द्यों तक हर कूर्चहरे के सामने महानायकों और महानायकाओं के भी एक से एक महानचरित्र रहे हैं। लेकिन ये भी सच है कि चमकोर और सरहिंद के युत्में जो कुछ हुआ वो भूतों न भविशती था। यतीत हजारों वर्ष पुराना नहीं है कि समय के पहियों ने उसकी रेखाओं को दुद्रा कर दिया। ये सब कुछ इसी देश की मिट्टी पर केवल तीन सभी पहले हुआ। एक और धार में कट्रता और उस कट्रता में अंधी इतनी बड़ी बुगल सल्तरत। दूसरी और ग्यान और तपश्या में तपे हुए हमारे गुरु भारत के प्राचीन मानविय मुल्यों को जीने वाली परंपरा। एक और आतं की पराकास्टा तो दूसरी और अध्यात्म का शिर्ष एक और मजभी उन्माद तो दूसरी और सब में इस्वर देखने वाली उद्यारता। और इस सब के बीच एक और लाखों की फोज और दूसरी और अकेले होकर भी नीडर खड़े गुरु के वीर साहब जादे। इभीर साहद जादे किसी दमकी से डरे नहीं किसी के सामने जुके नहीं जोरावर्ची साब और फतेशी साब दोनों को दिवार में जिन्दा चुनवा दिया गया। एक और नुसंस्दा ने अपनी सभी सिमाए तोर दी तो दूसरी और थैरिय, शारिय, पराकरम के भी सभी प्रतिमान तूड गए। साहिब ज्यादा अजित सीग और साहिब ज्यादा जुजार्थी ने भी बहदूरी की वो मिसाल कायम की जो सदियों को प्रेणा दे रही है। भाई और बेनों, जिस नेज की विरासत ऐसी हो, जिसका इतिहास ऐसा हो, उसमें स्वाभावी कृप से, स्वाभी मान और आत्म विश्वास कूट कूट कर भरा होना चाहिए। लेकिन दुर्भाग्य से हमें इतिहास के नाम पर वो गड़े हुए नेरेटिव बताए और पढ़ाए जाते रहे, जिन से हमारे भीतर हीन भावना पैदा हो। बावजुदिस के हमारे समाज ने, हमारी परंपराओं ने इन गवरव गाथाओं को जिवन्त रखा। साथियों, अगर हमें भारत को भविश्य में सफलता के सिखरों तक ले जाना है, तो हमें अतीत के संकुचीत नजरियों से भी आजाद होना पड़ेगा। इसलिए आजादी के अमरित काल में, देश ने गुलामी की मानसिक्ता के मुक्ति का प्राण फुंका है। भीर, बाल, दिवस, देश के उन पंच प्राणों के लिए प्राण वायू की तरह है। साथियों, इतनी कम उम्र में, साब जादों के इस बलीदान में, हमारे लिए एक और बड़ा उपदेश छिपा हुआ है। आप उस दोर की कल्पिना करिये। आवरंग्जेब के आतंग के खिलाब, भारत को बदलने के उसके मनसुबा के खिलाब, गुरुगोविन सी जी पहाड की तरक खड़े थे। लेकिन जोरावर्ची साब और फतेशी साब जैसे कम उम्र के बालकों से आवरंग्जेब और उसके सल्तनत की क्या दुश्मनी हो सकती थी। दुन दिर्जोस बालकों को दिवार में जिन्दा चुनवाने जैसी दरीन की क्यों की गई वो इसलिए क्यों की आवरंग्जेब और उसके लोग गुरुगोविन सींग के बच्चों का धर्म तलवार के दम पर बदलना चाहते थे। जिस समय में जिस रास्त में उसकी नई पीड़ी जोर जुल्म के आगे गुटने टेक देती हैं उसका आत्म विश्वास और भविश्य अपने आत्म बन जाता है। लेकिन भारत के वो बेटे वो वीर भारत मौच से भी नहीं गवराए। वो दिबार में जिन्दा चुन गए लेकिन उन्होंने उन आतताई मनसुबों को हमेशा के लिए दफन कर दिया। यही किसी भी रास्त के समर्तिवा का सामर्त होता है। युवा अपने साहत से समय की धारा को हमेशा के लिए मोड देता है। इसी संकल्प शक्ति के साथ आज भारत की युवा पीडी भी देश को नई उचाई पर ले जाने के लिए निकल पड़ी है। और इसलिए अब 26 दिसम्बर को वीर बाल दिवस की भूमी का और भी एहम हो गई है। साथियों सिख गुरु परंपरा केवल आस्ता और अध्यात्म की परंपरा नहीं है। यह एक भारत स्रेश्ट भारत के विचार का भी प्रेरणा पुंज है। हमारे पवित्र गुरु गरंद साहब से बड़ा इसका उदारन और क्या हो सकता है। इसमें सिख गुरुओं के साथ साथ भारत के अलग-अलग कोणों से 15 संतों और 14 रचनाकारों की बानी समाईत है। इसी तरह आप गुरु गोविन सींजी की जीवन यात्रा को भी देखिए। उनका जन्मा पुर्वी भारत में पत्नाबे हुआ। उनका कार खेत्रा उत्तर पसीमी भारत के पहड़ी अंचलों में रहा। और उनकी जीवन यात्रा महराष्ट में पुरी हुई। गुरु के पंच प्यारे भी देख के अलग-अलग हिस्सों से थे। और मज़े तो गर्व है कि पहले पंच प्यारों में एक उस धर्ती से भी था। द्वारिका से गुजरात से जहां मुझे जन्म लेने का सोभवाग मिला है। ग्यक्ति से बड़ा विचार विचार से बड़ा राष्ट्र राष्ट्र प्रथम का ये मंत्र गुरु गोविन सीजी का अटल संकल पता है। जब वो बालक थे तो ये प्रस्ट आया कि राष्ट्र धर्म की रक्षा के लिए बड़ी बलिदान की जरुरत है। उन्होंने अपने पीता से कहा कि आप से महान आज कौन है। ये बलिदान आप दीजिए। जब वो पीता बने तो उसी तत्परता से उन्होंने अपने बेटों को भी राष्ट धर्म के लिए बलिदान करने में संकोच नहीं किया। जब उनके बेटों का बरिदान हुआ तो उन्होंने अपनी संगत को देखकर कहा। चार मुए तो क्या हुआ जीवत कई हजार। अर्थात मेरे चार बेटे मर गए तो क्या हुआ संगत के कई हजार साती। हजारों देशवासे मेरे बेटे ही है। देश प्रथम नेशन फस को सर्वोपरी रखने की ये परंपरा हमारे लिए बहुत बड़ी प्रेना है। इस परंपरा को ससक्त करने की जिम्मेदारी आज हमारे कंदों पर है। साथियों भारत की भावी पीडी कैसी होगी। ये इस बात पर भी निर्भर करता है। वो किस से प्रेना ले रही है। भारत की भावी पीडी के लिए प्रेना का हर सोत इसी धर्ती पर है। कहा जाता है कि हमारे देश भारत का नाम जिस बालग भारत के नाम पर पड़ा। वो सीहों और दावनावों तक संहार करके ठकते नहीं थे। हम आज भी धर्म और भक्ति की बात करते हैं तो भक्त राच प्रहलात को याद करते हैं। हम दैर्यों और विवेक की बात करते हैं तो बालग ज्रूव का उदांग देते हैं। हम मृत्यू के देवता यम्राज को भी अपने तब से प्रभावित कर लेने वाले नची केता को भी नमन करते हैं जिस नेत्वी नची केता ने बाल लेकाल में यम्राज को पूछाता वॉट इस देट मृत्यू क्या होता है हम बाल राम के ज्यान से लेकर उनके शवर्य तक वशिष्ट्र के आस्रम से लेकर विश्वा मित्र के आस्रम तक उनके जीवन में हम पग पग पर आदर्स देखते हैं प्रभुराम के बेटे लवकुष की कहाने भी हर माँ अपने बच्चों को सुनाती है स्री क्रस्ट्र भी हमें जब याद आते हैं तो सबसे पहले काना की वो च्चबी याद आती है जिनकी बौशी में प्रेम के स्वर भी है और वो बड़े बड़े राक्ष्चों का संहार भी करते है उस पाउराणी की यूग से लेकर आदुनी काल तक वीर बालत बाली काएं भारत की परंपरा का प्रतिबीम रहे है लेकिन साथियो आज एक सच्चाई भी मैं देश के थामने दोहरा ना चाहता हूँ साभजादों ने इतना बड़ा बलिदान और त्याग किया अपना जीवन न्योचावर कर दिया लेकिन आज की पीडी के बच्चों को पूछेंगे तो उनमें से जादातर को उनके बारे में पता ही नहीं है दुनिया के किसी देश में ऐसा नहीं होता है कि इतनी बड़ी शौरिय गाता को इस तनक भुला दिया जाए मैं आज के इस पावन दिन इस चर्चा में नहीं जाऊँगा कि पहले हमारे हां क्यों वीर बाल दिवस का विचार तक नहीं आया लेकिन ये जरूर कहूंगा कि अमनाया भारत दसकों पहले हुई एक पुरानी भूल को सुधार रहा है किसी भी रास्ट की पहचान उसके सिध्धान तो मुल्यों और आदर्सों से होती है हमने इस जहास में देखा है जब किसी रास्ट के मुल्य बदल जाते है तो कुछी समय में उसका भवी से भी बदल जाता है और ये मुल्य सुरक्षी तब रहते हैं जब वर्तमान पीडी के सामने अपने अतीत के आदर्स पस्त होते हैं यूआप पीडी को आगे बढ़ने के लिए हमेशार रोल मॉरल्स की जरुवत होती है यूआप पीडी को सीखने और प्रेणा लेने के लिए महान व्यक्तित्म वाले नायक नायकाओं के जरुवत होती है और इसलिए ही हम स्री राम के आदर्सों में भी आस्ता रखते हैं हम भगवान गौतम बुद्धर और भगवान महवीर से प्रेणा पाते हैं हम गुरु नायक देवजी के वाणी को जीने का प्रियास करते हैं हम महरणा प्रताप और छच्च्रपती सिवाजी महाराज जैसे वीरों को बारे में भी पढ़ते हैं इसलिए ही हम विबिन जेंतिया मनाते हैं सैक्रों हजारों वर्ष पुरानी गटनाओं पर भी परवों का आयोजन करते हैं हमारे पुर्वजों ने समाज की ज़रुत को समझा था और बारत को एक ऐसे देश के रुप में गड़ा जिसकी संस्कृती परवों और मान्यताओं से जुड़ी है आने वाली पीडियों के लिए यही जिम्मेदारी हमारी भी है हमें भी उस्तिंतर और छेतना को चिरंतर बनाना है हमें अपने वैचारी प्रवा को अक्षून रखना है इसलिए आज़ादी के अमरत महोसों में देश स्वादिंता समगराम के इत्यास को पुनर जिवित करने के लिए प्रयास कर रहा है हमारे स्वादिंता सेनानियों के विरांगनाओं के आदिवासी समाथ के योगदान को जन जन तक पहुँचाने के लिए हम सब काम कर रहे हैं वीर बाल दिवत जैसी पुन्यती थी इस दिशा में प्रभावी प्रकास तंब की भुमिका निभाएगी साथियों मुझे खुशी है कि वीर बाल दिवत से नई पीड़ी को जोड़ने के लिए जो त्वीज कंपुटिशन हुआ जो निमंद प्रतियोगिता हुई उसमें हजारों युवाउंने हिस्सा लिया है जम्मु कश्मीर हो दक्षिन में पुड़ी चोरी हो पूरम में नागालैन हो पस्सिम में राजस्तान हो देश का कोई कोना ऐसा नहीं है जहां के बच्चों ने इस प्रतियोगिता में हिस्सा लेकर के साहब जादो के जीवन के विशे में जानकारी नली हो निमंद नली खा हो देश के विबिन स्कुलों में भी साहब जादो से जुड़ी कई प्रतियोगिता हुई है वो दिन दूर नहीं जब किरला के बच्चों को वीर साहब जादो के बारे में पता होगा नौर्थिस के बच्चों को वीर साहब जादो के बारे में पता होगा साथियो हमें साथ मिलकर वीर बाल दिवस के संदेश को देश के कौने कौने तक लेकर जाना है हमारे साहिब जादों का जीवन उनका जीवन ही संदेश देश के हर बच्चे तक पोचे वो उनसे प्रेणा लेकर देश के लिए समर्पित नागरिक बने हमें इसके लिए भी प्रयास करने मुझे भी स्वास है हमारे एक जुट प्रयास समर्थ और विक्सित भारत के हमारे लक्ष को नई उर्जा देंगे मैं फिर एक बार वीर्च साहिब जादों के चर्णों में नमन करते हुए इसी संक्रप के साथ आप सभी का रदे से बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ